आज हम बनाएँगे आलू से बहुत ही टेस्टी, चटपटा, मज़ेदार, हेल्दी नाश्ता। हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का RC masala kitchen में स्वागत है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने एक पैन में दो चम्मच ऑयल गरम किया है। ऑयल गरम हो चुका है। इसमें आधा चम्मच हम जीरा ऐड करेंगे और जीरा को चटकने देंगे। एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक ऐड करेंगे। तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे और इनको अच्छे से हम भून लेंगे। तो देखिए ये भुना चुका है। एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और इसको हम थोड़ा सा चला लेंगे। अब इसमें 20-25 करी हम पत्ता ऐड करेंगे और इसको भी हम अच्छे से चला करके मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा इसको हम भून लेंगे। तो प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, इसे थोड़ा सा हमें सॉफ्ट करना है। अब इसमें हम चार चम्मच ग्रेट किया हुआ चुकंदर ऐड करेंगे, चार बड़े चम्मच ग्रेट किया हुआ हम इसमें गाजर ऐड करेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। तो देखिए मिक्स हो चुका है। अब मिक्स करते हुए इसको हम लगातार चलाते हुए भूनेंगे। तो जैसे जैसे ये हमारी सब्ज़ी भुनाएगी क्वांटिटी में थोड़ी कम होती जाएगी। तो देखिए ये सब्ज़ी भुना करके क्वांटिटी में कम हो चुकी है। अब इसमें हम स्वाद के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे। नमक ऐड करने से सब्ज़ी हमारी बहुत जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगी। तो देखिए ये हमारी सब्ज़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो आधा चम्मच हम गरम मसाला ऐड करेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस नाश्ते में हमें बहुत ज़्यादा मसाले का इस्तेमाल नहीं करना है, बस इतना ही मसाला डालना है। तो अच्छे से हम मसाले को हमने भून लिया है। अब हमने दो मीडियम साइज़ के आलू को बॉयल करके इसको ठंडा करके छील करके मैश कर लिया है, इसको इसमें ऐड कर देंगे। तो आलू को हमने ऐड कर दिया है। अब सब्जियों के साथ इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आलू को सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसको हम थोड़ा देर के लिए भून लेंगे। तो आलू देखिए हमारा भुना चुका है। तो ये हमारा आलू का मसाला अच्छे से तैयार हो चुका है। अब इसको हम गैस पर से उतार लेंगे और एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। तो देखिए ये हमारा आलू ठंडा हो गया है। अब इसमें हम चार बड़े चम्मच कॉर्न स्टार्च ऐड करेंगे। आप कॉर्न स्टार्च की जगह पे चावल का आटा या अरारोट ले सकते हैं। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करके एक डो तैयार कर लेंगे। तो देखिए ये डो तैयार हो चुका है। अब हाथ को हम धुल लेंगे और हथेली पर तेल लगा लेंगे और थोड़ा थोड़ा सा आलू में से पोर्शन लेंगे हम और ले करके एक इसका बाल बनाना है। तो थोड़ा सा हम हथेली पर रख के इसको अच्छे से दबा लेंगे। फिर हथेली पर रख करके इसको हम गोल घुमा लेंगे। तो इस तरह से बहुत ईजी से ये बाल्स बन जाता है। तो देखिए ये बाल्स बन चुका है। इसी तरह से हम सारे बाल्स को बना लेंगे। देखिए हमने सारे बाल्स को बना लिया है। अब हम इधर चार चम्मच मैदा लेंगे और एक एक बाल को उठाएँगे और हमें मैदे के साथ कोट करना है। तो इस तरह से हम मैदे में बाल्स को घुमाएँगे और घुमा करके अच्छे से कोटेड कर लेंगे। तो देखिए ये जो है हमारा मैदे के साथ अच्छे से कोटेड हो चुका है। अब इसको हम हाथ पर रख करके गोल घुमाएँगे, जिससे मैदा इसमें अच्छे से चिपक जाएगा। तो देखिए एक बाल हमारा बन चुका है। इसी तरह से हम सारे बाल्स को कोटेड कर लेंगे।
तो हमने सारे बाल्स को कोटेड कर लिया है। अब इधर आयल गर्म हो चुका है। गैस के फ्लेम को मीडियम टू हाई कर देंगे और एक एक बाल्स हम डालेंगे। तो एक बार में जितना पैन में आए बस उतना ही बाल्स डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। हमको इसे तुरंत नहीं पलटना है। थोड़ी देर बाद जब एक तरफ से ही हमारा हल्का सा सिक जाएगा तब इसको हम पलट लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने बाल्स को पलट दिया है। तो थोड़ा इंतज़ार करने के बाद हल्का सा तब हम इसे पलटेंगे। तो जैसे जैसे बाल हमारा फ्राई होगा उस तरह से ये नाश्ता हमारा थोड़ा सा बाल फूल करके अपने साइज़ से बड़ा होगा। तो इस तरह से हम इसको अलटते पलटते हुए दोनों तरफ से सुनहरा होने तक फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ये दोनों तरफ से अच्छे से सुनहरा हो गया है। तो ये हमारा जो है नाश्ता अच्छे से फ्राई हो चुका है और देखिए ये जो है फूल गया है किस तरह से। तो इसे अब हम निकाल लेंगे। तो एक छन्नी में निकाल लेंगे, जिससे क्या होगा कि एक्स्ट्रा तेल जो है निकल जाएगा। और इसके बाद हम एक प्लेट में इसे रख लेंगे। तो देखिए एक प्लेट में हमने इसे रख लिया है। बाकी बचे हुए नाश्ते को भी हम इसी तरह से तल लेंगे। तो देखिए बाकी बचे हुए नाश्ते को भी हमने अच्छे से तल लिया है। तो ये हमारा आलू से बहुत ही चटपटा और टेस्टी सा नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। तो आइए इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो हमने इसे टोमेटो केचप के साथ केचप के साथ सर्व किया है। इसका स्वाद इसके साथ बहुत अच्छा आता है। तो ये देखिए जो है आलू से हमारा कितना चटपटा और टेस्टी सा नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है। देखिए आपको देखने में ही कितना अच्छा लग रहा होगा और अंदर से ये बहुत ही सॉफ्ट होता है। तो देखिए आपको तोड़ के दिखा रहे हैं कितना ये सॉफ्ट बना हुआ है। साथ में बहुत टेस्टी और हेल्दी होता है। तो एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा। आपको कैसा लगा कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों ये हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।